Hello friends, Kiran The Knitter पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही सुंदर और हटके डिज़ाइन। इस डिज़ाइन को फ्रेंड्स आप बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पे बुन सकते हैं। अपने Cardigan पे डालिए, Jacket पे डालिए, Top पर डालिए, बच्चों के sweater पे बुनिए, बहुत ही सुंदर बन के आता है। और फ्रेंड्स ये ऑल ओवर डिज़ाइन अपने Cardigan पे आप डालेंगे तो देखिए कितना ही हटके डिज़ाइन है, बिल्कुल अलग से। चाहें तो आप इसका आठ दस इंच का नीचे का बॉर्डर भी बुन सकते हैं, ऊपर से आप प्लेन बनाइए तब भी ये डिज़ाइन बहुत ही उभर के आएगा और बहुत ही सुंदर आएगा। ये अलग अलग सी डिब्बियाँ सी ऐसी बनी बनी आती है गोल गोल, ये बहुत सुंदर लगती हैं Cardigan पे। तो चलिए फ्रेंड्स बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स इसके लिए लिए है मैंने ट्वेंटी वन स्टिचेस। ये डिज़ाइन जो है ये सिक्स सिक्स के मल्टीपल में चलता है। सिक्स सिक्स के मल्टीपल करें और प्लस थ्री करें तो आपका डिज़ाइन जो है आपके प्रोजेक्ट पे आराम से सेटल हो जाएगा। और फ्रेंड्स इसको हम रॉन्ग साइड से स्टार्ट करेंगे, एक बेसिक रो इसमें डालेंगे रॉन्ग साइड से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। रॉन्ग साइड है, बेसिक रो स्टार्ट करते हैं। ये मैं स्टार्टिंग से ही इसको आपको दिखा रही हूँ। अभी फंदे डाले हैं ये मैंने। आपका ये पहला तो रहेगा एस स्टिच, ये दोनों तरफ से रहेगा। ये देखिए ऐसे इसको उतार लेंगे और फिर आपका एक फंदा आएगा यहाँ पे सीधा, एक फंदा सीधा, फिर पांच फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर और ये फाइव, पांच फंदे उल्टे। ये देखिए ये एस स्टिच को छोड़ के ये जब ये जो पैटर्न है आपका ये आप रिपीट करते जाएंगे। फिर से एक फंदा आप सीधा बुनेंगे, देखिए ऐसे, और पांच फंदे आप उल्टे बुनेंगे, वन टू थ्री फोर और ये फाइव, पांच फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, फिर से पांच फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर और ये फाइव, और एक फंदा आपका ये यहाँ पे सीधा आएगा जैसे आपका स्टार्टिंग से आया है, और ये आपका एस स्टिच है, इसको हम उल्टा बुन के कंप्लीट करते हैं। इसी के साथ फ्रेंड्स ये बेसिक रो जो रॉन्ग साइड वाली ये हमने कंप्लीट कर ली है। सीधी साइड में हम राइट साइड में रो वन है इसकी, ये डालने जा रहे हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये हमारा एक एस स्टिच है, ये यहाँ से इधर से उल्टा फंदा एक दिख रहा है और पांच आपको आगे सीधे दिखेंगे और फिर से एक उल्टा दिखेगा। तो फ्रेंड्स ये डिज़ाइन जो है ये अभी हमारा पांच फंदों पे चलेगा जो सीधे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। रो वन एस स्टिच उतार लेंगे, देखिए ऐसे। फिर उल्टा फंदा जो है यह आप उल्टा बुनोगे, धागा पीछे की ओर करेंगे, ये दो फंदों का एक फंदा करेंगे आगे से बुनते हुए, ये देखिए यहाँ से बुनेंगे, ये ऐसे आगे से बुनते हुए दो का एक, धागा आगे लाएंगे, एक सीधा फंदा बुनेंगे, जाली डालेंगे यहाँ पे, देखिए ऐसे। फिर से धागा आगे लाएंगे, इस फंदे को जो है ये हम सीधा करेंगे ऐसे। इसको आपको ज़रूर करना है, नहीं तो ये पैटर्न गड़बड़ आएगा, दिखने में बिल्कुल भी सुंदर नहीं लगेगा। ये आपको यहाँ पे सीधा ज़रूर करना है। तो फिर यहाँ पे बैक लूप से दो फंदों का एक बनाएंगे ऐसे, और साथ में यहाँ जाली आ जाएगी। ये देखिए ये पांच फंदे जो सीधे हैं उनको आपको ऐसे बनाना है, आप देख सकते हैं। और फिर आगे आपका एक उल्टा फंदा आ जाएगा। यही पैटर्न आपका आगे आगे चलता जाएगा। ये देखिए फिर से पांच फंदे हैं सीधे आपके पास, यही पैटर्न रिपीट करेंगे, दो का एक आगे से बुनते हुए धागा आगे लाएंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, जाली डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, इस फंदे को सीधा करेंगे। ये देखिए सीधा करने के बाद बैक लूप से इसको बुनेंगे। देखिए ये सीधे जो पांच फंदे हैं यही पैटर्न चलता जाएगा। ये देखिए फिर से वैसे ही रिपीट करेंगे, उल्टा फंदा आप उल्टा बुन लीजिए, ये सीधे, ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, दो चार और ये पांच फंदे हैं, इस पे हम पहले दो का एक करेंगे, आगे से बुनते हुए धागा आगे लाएंगे, सीधा फंदा बुनेंगे, जाली डालेंगे यहाँ पे, धागा आगे लाएंगे, इस फंदे को सीधा करेंगे, ऐसे सीधा करके सिलाई पे चढ़ाएंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक बनाएंगे। देखिए ऐसे।
और फिर हम एक उल्टा फंदा लास्ट में, और ये एस स्टिच है आपका, ये आप सीधा बुन लीजिए। इसी के साथ फ्रेंड्स रो वन जो है इसकी बहुत इंपॉर्टेंट रो है, ये हमने ख़त्म कर ली है। रॉन्ग साइड में हम रो नंबर सेकंड, और row number second friends basic row की तरह ही आएगी। देखिए एस स्टिच उतार लेंगे, नेक्स्ट फंदा आपके पास देखिए सीधा है इधर से, इसको आप सीधा बुन लीजिए। जैसे आपने बेसिक रो बुनी है वैसे ही सेम टू सेम आगे ये डिज़ाइन के फंदे हैं जो पांच, ये आप इसमें उल्टे बुनोगे। वन टू थ्री फोर और ये फाइव। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ से आप देख सकते हैं ये सीधा फंदा है, ये भी सीधा फंदा है और पांच फंदे इसमें उल्टे हैं, तो ये आप उल्टे बुनेंगे। जैसे मैंने आपको बताया बेसिक रो की तरह ही ये सीधा बुन लिया। वन टू थ्री फोर और ये फाइव। एक फंदा इसमें सीधा आता जाएगा जैसे आपने बेसिक रो बुनी है, एक फंदा सीधा, और जो जिस पे आपने डिज़ाइन डाला है पांच फंदों पे वो इसमें उल्टे आएंगे। टू थ्री फोर और ये फाइव। एक फंदा ये सीधा आ जाएगा और लास्ट में है ये आपका एस स्टिच, इसको आप उल्टा बुन के कंप्लीट कीजिए। इसी तरह से ये रो सेकंड रॉन्ग साइड की हमारी कंप्लीट होती है। राइट साइड में हम row number third, row number third friends आप बहुत ही इजी है, सिंपल है। आप एस स्टिच बुन लीजिए, कैसे भी उतारना हो, जैसे भी आपको करना हो। तो देखिए एस स्टिच, उसके बाद एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे और पांच फंदे जो डिज़ाइन के हैं वो आप सीधे बुनेंगे। वन टू थ्री फोर और ये फाइव। ये बस आपको इतना जो पैटर्न है ये रिपीट करते जाना है, बहुत इजी है ये रो। एक आपको उल्टा फंदा बुनना है जो आप बुन रहे हो इसमें, और पांच जो डिज़ाइन के फंदे आपके हैं वन टू थ्री फोर और ये फाइव, ये आपको सीधे बुनने हैं। ये रो नंबर थर्ड और फोर्थ जो है ये बहुत ही इजी है इसमें।
इसमें सिर्फ आपको पांच फंदे सीधे और एक फंदा उल्टा, ऐसे ही ये बुन के कंप्लीट करनी है। देखिए लास्ट में ये उल्टा एक फंदा और लास्ट में आपका आ जाएगा एस स्टिच। इसी के साथ रो थर्ड हमारी कंप्लीट होती है। चौथी सिलाई में हम रॉन्ग साइड में, ये जो चौथी सिलाई है ये आपकी रो सेकंड की तरह ही आएगी, सेम टू सेम। देखिए एस स्टिच उतार लिया, थोड़ा सा ही बुन के बताऊंगी मैं। ये एक आप फंदा यहाँ पे सीधा बुनोगे, ये दिखने लग जाएंगे। ये देखिए एक आपको सीधा दिख रहा है बीच में और पांच ये उल्टे हैं, तो पांच आपको उल्टे बुनने हैं। वन टू थ्री फोर और ये फाइव। ये देखिए अब ये उल्टी साइड से भी आपको पैटर्न बहुत अच्छी तरह से दिखेगा। ये देखिए एक बीच में सीधा है, पांच उल्टे हैं, फिर से सीधा है। ऐसे ही ये, ये रो जो है आपको सेकंड रो की तरह बुन के कंप्लीट करनी है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने row number four wrong side की बुन के कंप्लीट कर लिया। आप देख सकते हैं यहाँ अच्छी तरह से दिख रहा है कि पांच फंदे उल्टे हैं, एक सीधा, पांच उल्टे, एक सीधा, ऐसे ये पीछे से पैटर्न अभी बन रहा है। तो अब आते हैं इसकी रो नंबर फाइव में, राइट साइड में। ये देखिए ये राइट साइड से आपको ऐसा दिखेगा। अब हम इसकी ये जो रो नंबर फाइव है फ्रेंड्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रो है, इसको आप ध्यान से देखिए। रो वन से जब हमने डाला था तो थोड़ा और अलग से तरीका था, यहाँ पे जो रो फाइव डलेगी इसमें थोड़ा सा अलग तरीका होगा, आप ध्यान से देखिए। एस स्टिच है, इसको ऐसे ही उतार लेंगे। यहाँ से इसकी ये डिब्बी सी चेंज होगी, ध्यान से देखिए। उल्टा फंदा अब आप नहीं बुनेंगे यहाँ पे, देखिए यहाँ आपका ये सीधा ही फंदा रहेगा ऐसे। फिर धागा आगे लाएंगे, इसके बाद ये वाला फंदा इसको आप यहाँ पे सीधा कर लीजिए। यहाँ से ध्यान से देखिए, यहाँ से चेंजिंग है इसमें थोड़ी सी। एस स्टिच उतार लीजिए, सीधा फंदा बुन लीजिए, फिर धागा अपनी तरफ लाइए और फंदा सीधा करने के बाद इनको बैक लूप से बुन लीजिए यहाँ से। ये देखिए यहाँ पे जाली आएगी और फंदा भी घटेगा। ये देखिए इधर को ये वाला जो है ये ऐसे इधर को मुड़ना चाहिए। ये पहला जो आपके फंदे हैं ये इसमें ऐसे करेंगे आप। अब आगे ध्यान से देखिए, ये जो आपका बीच का फंदा है, ये देखिए यहाँ पे ये बीच का फंदा जो चल रहा है ये यहाँ पे हो जाएगा उल्टा। ये देखिए ऐसे।
अब ये वाले जो पांच फंदे हैं, ये देखिए यहाँ पे दो ये सीधे, एक उल्टा और ये दो सीधे, ये पांच फंदे हैं, इस पे डिज़ाइन आएगा। देखिए कैसे करेंगे, दो फंदों का एक फंदा करेंगे आगे से बुनते हुए, फिर से वैसा ही आपका same to same design start हो जाएगा। दो फंदे का एक फंदा आगे से बुनते हुए धागा आगे लाएंगे, ये जो उल्टा फंदा है यहाँ पे आपका आ जाएगा ये सीधा फंदा। ये देखिए ऐसे धागा आगे लाएंगे, इसको आप सीधा कीजिए फंदे को और दो का एक कीजिए पीछे को बुनते हुए। ये देखिए, ये आप देख रहे होंगे जो आपने रो वन में पैटर्न चलाया था वैसा ही पैटर्न आपका चल पड़ा है पांच फंदों का। अब आपको ऐसे ही करते जाना है। ये बीच का फंदा ये देखिए इसका, ये आपका उल्टा आ जाएगा। धागा पीछे को करेंगे, दो फंदों का एक फंदा करेंगे आगे से बुनते हुए। ये देखिए ऐसे धागा आगे लाएंगे, ये उल्टा फंदा जो है इसको आप सीधा बुनेंगे, जाली आएगी यहाँ पे, धागा फिर से आगे लाएंगे, इस फंदे को आप ऐसे सीधा कर लीजिए और दो फंदों का एक पीछे को बुनते हुए, ये देखिए ऐसे धागा आगे लाएंगे, ये देखिए ये बीच का फंदा है, ये आपका उल्टा आ जाएगा। ऐसे धागा पीछे को करेंगे, यहाँ पे आपका आएगा। यहाँ पे ध्यान दीजिए आप, ये दो फंदों को आप कैसे करेंगे, यहाँ से ऐसे बुनेंगे सीधा, देखिए ऐसे, ये आपके फंदे जो हैं ये ऐसे इधर को जाने चाहिए। और यहाँ पे धागा आगे लाएंगे, आपने यहाँ पे फंदा घटाया है, धागा आगे लाएंगे, यहाँ पे ये वाला फंदा सीधा बुनेंगे जैसे आपने स्टार्टिंग से किया था यहाँ से। ये देखिए यहाँ भी आपने एक फंदा बढ़ाया है ना, यहाँ पे जाली डाली है, यहाँ भी आपकी लास्ट में जाली आएगी और ये फंदा आपका आ जाएगा स्टिच सीधा। ये जो रो है पांचवी रो, इसको आप बहुत ध्यान से इसको देखिए क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट रो है। आपको रो वन और रो फाइव ये बहुत अच्छी तरह से इसमें याद करनी है ताकि आप आराम से डिज़ाइन बना सको। और रॉन्ग साइड में हम रो नंबर सिक्स, ये भी रो जो है ये अलग से आएगी। बस अब मैं आपको एक बार बता देती हूँ कि आपको कैसे आन, करना है ये। जैसे आप जो सी, सीधी तरफ से जो आप सीधे फंदे बुनते हैं उनको आपको इधर से उल्टे बुनना है और जो एक फंदा उधर को उल्टा आता है वो आपको इधर से सीधा बुनना है। बस आपको यही ध्यान रखना है। अब यहाँ से ये स्टिच उतार लेंगे। ये देखिए ये डिज़ाइन के फंदे हैं, इनको हम टू और ये थ्री, तीन फंदे ये डिज़ाइन के हैं एस स्टिच के बाद। अब यहाँ पे देखिए, ये हमने यहाँ उधर से उल्टा फंदा बुना है तो यहाँ पे हम स्टार्ट करेंगे फिर से वही, ये आपका एक सीधा फंदा आ जाएगा। अब बीच में पांच फंदे डिज़ाइन के हैं, ये देखिए वन टू थ्री फोर और ये फाइव, पांच फंदे जो डिज़ाइन के हैं ये आप सीधे उल्टे बुनेंगे। एक फंदा फिर से आपका सीधा आएगा। जब आप इसको थोड़ा सा बुन के देखोगे आपको बिल्कुल अंदाज़ा हो जाएगा उसमें कैसे करना है, पता चल जाएगा। जितना मैंने आपको ये बुन के दिखाया है इतना ही आप बुन के देखिए खुद, आपको बहुत आसानी से ये डिज़ाइन आ जाएगा और आपके Cardigan पे या Jacket पे ये बहुत ही सुंदर लगेगा। अब लास्ट के ये देखिए वन टू और ये थ्री, तीन फंदे यहाँ उल्टे आ गए और ये आपका एस स्टिच है, इसको भी आप उल्टा बुन के कंप्लीट कीजिए। ये देखिए इसी तरह से ये रो मैंने कंप्लीट कर ली है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पैटर्न चेंज हो गया है उल्टी साइड से। तो जैसे कि मैंने आपको बताया है कि जो सीधी साइड से आप सीधे फंदे बुनेंगे, उल्टी साइड से आपको उनको उल्टे बुनना है और जो एक फंदा आप उधर से उल्टा बुन रहे हो इधर वाली साइड से सिर्फ उसको सीधा बुनना है। यही आपको इसमें ध्यान रखना है। राइट साइड में हम रो नंबर सेवन, ये आपका एस स्टिच है, इसको उतार लीजिए। वन टू और ये थ्री, तीन फंदे इधर से आपके अब डिज़ाइन के हैं, ये सीधे बुने जाएंगे। ये देखिए बीच में एक उल्टा फंदा है यहाँ से ये वाला, और फिर वही पैटर्न शुरू हो जाएगा। सीधे फंदे पांच, वन टू थ्री फोर और ये फाइव। सिर्फ रो वन और रो फाइव में इसका डिज़ाइन आएगा, बाकी इसकी रो बहुत ही इजी हैं। जब आप बुन के देखेंगे तो आपको पता चलेगा। ये देखिए एक मैंने यहाँ उल्टा बुन लिया, पांच सीधे, वन टू थ्री फोर और ये फाइव। ये देखिए यहाँ पे ये उल्टा फंदा है तो ये उल्टा बुनेंगे और लास्ट के ये फंदे हैं इनको आप सीधा बुनेंगे, डिज़ाइन के हैं। वन टू थ्री और ये फोर। ये देखिए इसी के साथ ये रो हमने ख़त्म कर ली है। रॉन्ग साइड में हम row number eight, row number eight friends row number six की तरह ही बुनी जाएगी। ये देखिए एस स्टिच उतार लिया, तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे, वन टू और ये थ्री। यहाँ पे ये दिख जाएगा, ये देखिए सीधा फंदा है, इसको आप सीधा बुन लीजिए। फिर वैसे ही पांच फंदे उल्टे, वन two, three, four और ये फाइव। एक फंदा सीधा, फिर से पांच फंदे उल्टे, वन, टू, थ्री, फोर और ये फाइव। एक फंदा सीधा, वन, टू, थ्री और ये फोर। इसी के साथ रो एट हमारी कंप्लीट होती है यहाँ से। देखिए फ्रेंड्स, पैटर्न आना स्टार्ट हो गया है। अभी ये आठ सिलाइयाँ हुई हैं, इसमें आठ सिलाइयों में इतना पैटर्न ये दिखेगा नहीं। अभी आप इसमें थोड़ी सी और सिलाइयाँ बुनेंगे तभी ये दिखेगा। तो आपको करना क्या है कि रो वन जो हमने राइट साइड से स्टार्ट की थी, रो वन से लेके रो एट तक इसको रिपीट करते जाना है। तो आपका ये पैटर्न बहुत ही सुंदर ऐसे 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 गुलाई में ये चलता जाएगा। डिब्बियाँ डिब्बियाँ सी दिखाई देंगी जो कि आपके Cardigan की लुक को बहुत ही सुंदर बना देंगी। तो मैं आपको एक बार थोड़ी सी जो रो वन इसमें रिपीट करके बताऊंगी ताकि आपको पता चल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप रिमाइंड कीजिए अपने रो वन को रिपीट करने जा रही हूँ। ये देखिए, एक स्टिच उतार लिया हमने। यहाँ पे हमने रो वन में उल्टा फंदा बुना था, ऐसे धागा पीछे की ओर, आंखें बंद करके बस आपको रो वन इसमें आगे स्टार्ट कर देनी है। दो का एक करेंगे, ऐसे धागा आगे लाएंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागा आगे लाएंगे, इस फंदे को सीधा करेंगे आ, ऐसे, और फिर से आप दो का एक कर देंगे। ये देखिए ऐसे। ये जो छः फंदों पे आपने डाला है पैटर्न, यानी कि यहाँ एक उल्टा और पांच फंदों पे जो पैटर्न डाला है, ये आप आगे तक इसको रिपीट करते जाएंगे रो वन में। मैंने आपको रो वन बहुत अच्छी तरह से दिखाई है, तो अब आप आराम से बुनिए। सिर्फ आपको रो वन से लेके रो एट तक इसमें बार बार वैसे ही डालते जाना है, तो ये पैटर्न आगे आगे चलता जाएगा। अब आप भी बनाइए अपने किसी भी प्रोजेक्ट पे, अपने Cardigan पे डाल लीजिए, Jacket पे डाल लीजिए, बच्चों के sweater पे डाल लीजिए, बहुत ही सुंदर बन के आएगा और बिल्कुल अलग हट के पैटर्न आएगा। आप एक बार डाल के देखिए, बुन के देखिए, थोड़ा सा ये पैटर्न बिल्कुल अलग से है, थोड़ा सा टफ है, ज़्यादा टफ नहीं है, सिर्फ थोड़ा सा टफ। आपको सिर्फ ए, रो वन और रो फाइव इनको अच्छी तरह से देख लेना है, बाकी रो बहुत इजी हैं, तो और आप अपने आराम से डाल सकते हैं। और please subscribe, like and share. Thank you.